हम्म तो Irodov की सीरीज चल रही है भाई, है ना। और electrostatics भी मैंने कहा था आपसे, जैसा कि electrostatics के क्वेश्चन भी डिस्कस करूँगा। तो 3.14 क्वेश्चन आपके सामने है और क्वेश्चन है very long straight uniformly charge thread carries a charge lambda per unit length, find the magnitude and direction. Famous है, क्लास में हेडिंग की तरह यूज होता है। Electrostatic field due to semi infinite wire, यहाँ से वाई डिस्टेंस पर हमसे फील्ड पूछी गई है। तो आप चाहें तो डायरेक्ट फॉर्मूला भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मोस्ट प्रोबेबली आप सभी लोग फॉर्मूला यूज़ करते होंगे, और नहीं करते हैं तो करना शुरू करिए, क्योंकि JEE का जिस तरीके का पैटर्न आ रहा है उसको देखते हुए आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। हालांकि मैं, में से एक स्टूडेंट ने गुजारिश की थी, सर इसको डिराइव भी कर दीजिएगा, तो मैं डिराइव भी कर दे रहा हूँ, है ना भाई। तो मान लेते हैं यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर एक एलिमेंट है डी एक्स थिकनेस का, ठीक है। इसके कारण फील्ड जो है वो यहाँ पर ये आर डिस्टेंस पर है, तो इसके कारण फील्ड यहाँ डी ई होगी, और ये एंगल अगर थीटा है तो हम चूँकि वेक्टर समेशन तो इंटीग्रेशन करता नहीं है, तो हमें कंपोनेंट करने पड़ेंगे। तो एक काम करते हैं बच्चों, दोनों कंपोनेंट निकाल लेते हैं पहले, या इसको मैं वाई डायरेक्शन वाला कंपोनेंट कह रहा हूँ डी ई वाई। तो ई वाई इक्वल्स टू कितना होगा, इंटीग्रल डी ई वाई। तो डी ई वाई पर थोड़ा फोकस कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। डी ई वाई होगा बच्चों lambda d x K lambda d x upon R square, ये तो होगी K Q, K Q by R square field की value due to a point charge into cos theta. आप ये देख सकते हैं भाई, है ना। इतना बात, इतनी बात समझ में आ रही होगी शायद, आराम से तसल्ली से क्लियर हो रही होगी, है ना। अच्छा, अब हम ना सबको डी थीटा में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो वो कन्वर्ट भी कर सकते हैं कि कैसे, कि ये लेंथ जो है वो अगर आप ढंग से देखें तो d x upon d x cos theta होगी ये लेंथ, है ना। तो डी थीटा की वैल्यू बच्चों क्या होगी, डी थीटा की वैल्यू होगी d x cos theta divided by R, ये होगी डी थीटा की वैल्यू। तो यहाँ से हम डी एक्स की value, d x cos theta की वैल्यू तो हम सीधा कह सकते हैं कि डी एक्स कॉस थीटा गुरुजी आर डी थीटा के बराबर ही है, चेक कर लीजिए। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो हमने कहा चलो यार ये तो काम ही बन गया अपना। तो D E Y equals to पिक कर लेते हैं यहाँ से K lambda, K lambda D x cos theta की वैल्यू आर डी थीटा, ओहो आर डी थीटा है ना, R D theta divided by R square, तो ये हो गया कैंसिल। ठीक, अब आर की वैल्यू वाई के टर्म्स में लिख दोगे तो और आसान हो जाएगा, तो वो भी कर देते हैं भाई। D E Y equals to K lambda, R की वैल्यू वाई के टर्म्स में लिखोगे तो क्या लिखोगे भाई, ये तो लिखोगे R upon cos theta D theta. Check कर लीजिए भाई, सही है ना, हम्म ठीक है। चलिए भाई बढ़िया, तो हमने इसको इंटीग्रेट किया और कहाँ से कहाँ इंटीग्रेट करेंगे बताइए भाई, थीटा जीरो से पाई बाई टू में ख्याल से होना चाहिए, जीरो से पाई बाई टू। तो ई वाई की वैल्यू बच्चों आ जाती है के लैम्डा बाई आर। इसी तरीके से आप अगर ई एक्स निकालें, मैं इसको ई एक्स बोल देता हूँ, ठीक है, तो उसकी वैल्यू होगी, ये भी अब निकाल के देख लीजिएगा, के लैम्डा बाई आर ही आएगी, मैं बता देता हूँ। इसी तरीके से बस साइन थीटा आ जाएगा। तो फाइनल आंसर आ चुका है आपके सामने। ये इनफाइनाइट लॉन्ग वायर जिसके एक एंड से वाई डिस्टेंस पे आपको फील्ड निकालनी है, और ये जो डिस्टेंस है ये मेरी आदत है कैपिटल आर लेने की, तो उसी आदत के चलते मैंने इसको यहाँ पर भी कैपिटल आर ले लिया था, कोई बात नहीं। फाइनल कंक्लूज़न है, फाइनल आंसर है। इसके कारण जो फील्ड होंगी दो होंगी, एक वायर के परपेंडिकुलर और एक वायर के पैरेलल बट अपोजिट होगी, वायर जिस डायरेक्शन में उसके अपोजिट डायरेक्शन में के लैम्डा बाई वाई। तो अगर रिजल्टेंट फील्ड देखें तो यहाँ से 45 डिग्री पर होगी और उसकी वैल्यू होगी रूट टू के लैम्डा बाई वाई। मेरे हिसाब से मैं इसका सोल्यूशन आपको समझा पाया हूँ बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के सोल्यूशन के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।